घर में जो बच्चे हैं स्कूल की शिक्षा ववस्था से सीधे ओनलाइन क्लासिस की शिक्षा ववस्था पर शिफ्ट करना अर्बन इंडिया यानि की शहरी भारत के लिए भी उतना आसान नहीं था इसी का नतीज़ा आप यहां देख रहे हैं दो-दो करेक्शन हैं में क्या हालात होंगे इसका अंडाजा लगाना बहुत मुश्किल नहीं है यह वरालिका है के जी में पढ़ती है इनकी क्लास भी घरवालों को अपना समय देने पर मजबूर करती है इनके ओनलाइन क्लास के लिए मोबाइल डेटा लिमिट बढ़वाने के साथ साथ इनके मा अब आपको नया फोन भी लेना पड़ा ताकि पढ़ाई चलती रहें लोगडाउन के बाद जब ओनाइन क्लास चालो ही तो स्कूल ने कभी एंटिस्पेट नहीं किया कि पेरेंट्स के पास मोबाइल है टैब है लैप टॉप है वाइफाई है उन्होंने जस्ट है डिक्टे आपको ने नेटवर्क चूस किया उसके नेट यहां पर नहीं आ रहा इच्छा हमें दूसरा सब्सक्राइबर लेना पड़ा वो चलाने के लिए अभी भावकों की परेशानी यह है कि स्कूल अपनी फीस हर महीने ले रहे स्कूल से जुड़े सारे खर्च अभी भावकों की जेब से जा रही है लेकिन ओनलाइन ग्लास ने बच्चों के परिवारों का इंटरनेट और मोबाईल लैप्टॉप का खर्च बढ़ा दिया है और यही पर अभी भावकों का यह कहना है कि जो ऑनलाइन क्लास है वो प्राइविट स्कूल जो है केवल और केवल खाना पूर् तो यह बहुत बढ़ा बहस का मुद्धा है जो हमें लगता है कि सरकारी इस पर ध्यान देंगी राजस्तान के कोटा में रंगपूर कस्बे के इस परिवार में कमाई करने वाले किवल एक व्यक्ति है चो मात्र बारा हसार रुपए कमाते है इन पर दो स्कूली बच्चियों की पढ़ाई की जिम्मेदारी है पहले स्कूल की फीस भरते थे अब फीस के साथ साथ स्मार्ट फोन और इंटरनेट का खच अलग से होने लगा है सिक्षक भी अभिफावकों की ये मजबूरी समझते है बहुत बड़ी प्रॉबलम ही आ रही है बच्चों की गाउ में स्पेशली जहां हम है कि स्मार्ट फोन अबलेबिलिटी नहीं है हमारे पास अगर है भी तो इसकी ने सेहरों में तो फिर भी माबाब कुछ न कुछ करके मुबाइल इंटरनेट की व्यवस्था कर पा रहे हैं लेकिन उन गाउं का हाल खराब है जहां विजली कमवक्त के लिए आती है और मुबाइल नेटवक खराब होना एक पड़ी समस्या है अभी तक अभिभावक बच्चो को मुबाइल लापटॉक पर जादा देर ना बैठने की नसीहत देते थे लेकिन अब यह मजबूरी और ज़रूरत बन गया है तो उनलाइन या वाई-पाई कैसे काम करेगा तो उस केस में जरूर समश्या है अदर्वाइस तो ऑनलाइन एजुकेशन आने वाले वक्त का जिसने नौलेज बैंक और रिसोर्स परसन और जो लगनर इसके बीच का गैप कम किया है ग्रेटर नोयडा के केंड्रिय विद्याले के छात्रों से भी इतने बात की ओनलाइन सिक्षा की मुश्किलों से दोचार हो रहे इन बच्चों की परिशानी जानने की कोशिश की परिशानिया हर तरह की परिस्थितियों में होती है कई स्कूलों में पंखे नहीं होते बीने गढ़न का पानी नहीं होता बच्चों के इन परिशानिया हर तरह की परिस्थितियों में होती है कई स्कूलों में पंखे नहीं होते बीने गढ़न का पानी नहीं होता बच्चों आपको इन परिशानियों से भी दोचार होना पड़ता है और अब जब बच्चे खर पर है ओनलाइन क्लासिस हो रही है तो अभे भावकों को उनकी सेहत और अपने बजट की चिंदा सता रही है मुझा मककर के साथ एरो रपोर्ट जी मीडिया शिक्षा हसिल करने के लिए हर पीडी को किसी ना किसी संघर्ष किसी ना किसी तरह का संघर्ष करना ही पड़ता है लेकिन सिर्फ शिक्षा ही आपको अच्छा और सच्चा नागरिक नहीं बनाती आज आपको एक उधारन देना चाहते हैं उधारन के लिए केरल भारत का सबसे साक्षर राज्य है जहांके 90 प्रतिशत से ज़्यादा लोग पढ़ना लिखना जानते हैं लेकिन फिर भी केरल से हर साल सबसे ज़्यादा IS-IS जैसे आतंकवादी संगठोनों में जबकि बिहार जैसा राज्य जैसे अशिक्षा विवस्ता में किक्षेतर में बहुत पिछड़ा हुआ माना जाता है जहां सिर्फ 63 प्रतिशत लोग साक्षर हैं फिर भी बिहार से हर साल बड़ी संख्या में लोग IS और IPS बनते हैं सिर्फ 2001 से 2015 के बीची बिहार से 68 IS अफसर देश को मिले हैं यानि सबसे साक्षर राज्य होने के बावजूद के जो युवा हैं IS IS की सबसे ज़्यादा भरती भारत में केरल से होती है और बिहार जैसा गरीब राज्य देश को IS और IPS दे रहा है इसके बारे में भी आप सूचेगा या हम चार मिनट का ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम आपको शरिया वर्से संसकारों वाला एक विश्रिशन दिखाएंगे